Microsoft Excel के आज के वीडियो में हम सीखेंगे annual sales report तैयार करना, जिसके अंतर्गत हम सीखेंगे अचीवमेंट percentage कैलकुलेट करना, ग्रोथ percentage कैलकुलेट करना और contribution percentage कैलकुलेट करना। तो यहाँ पर हम annual sales report तैयार करेंगे। सबसे पहले हम फॉर्मेट डिजाइन करेंगे। तो फॉर्मेट की जो हेडिंग्स हैं उन्हें हम यहाँ पर लिख लेंगे थर्ड रो में। ये annual sales report हम बना रहे हैं टेरिटरी वाइज। तो सबसे पहले हम थर्ड रो में टेरिटरी नेम टाइप करेंगे। नेक्स्ट हेडिंग है अचीवमेंट 2020, फिर target 2021, achievement 2021, achievement percentage. Next heading है ग्रोथ percentage और लास्ट हेडिंग है contribution percentage. सभी हेडिंग्स को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ होम टैब के अंतर्गत फॉर्मेट पर जाएंगे और यहाँ ऑटो फिट कॉलम विड्थ पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर कॉलम विड्थ एडजस्ट हो जाएंगे। टेरिटरी नेम वाले कॉलम की विड्थ को हम थोड़ा बढ़ा लेंगे। ये थर्ड रो की हाइट को हम थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। इस तरह से सभी हेडिंग्स को सिलेक्ट करेंगे और सेंटर में अलाइन कर देंगे, बोल्ड कर देंगे, फॉन्ट साइज थोड़ा इंक्रीज कर देंगे, 12 कर दिया है हमने। फिर से हम ऑटो फिट कॉलम विड्थ पर क्लिक कर देंगे तो कॉलम विड्थ यहाँ पर एडजस्ट हो जाएंगी। फिल पर जाएंगे और यहाँ से कोई कलर फिल कर देंगे। यहाँ पर हम ये कलर फिल कर रहे हैं। अब इन सेल्स को हम सेलेक्ट करेंगे और मर्ज एंड सेंटर पर जाकर मर्ज कर देंगे। यहाँ पर कोई कलर फिल कर लेंगे हम। हम यहाँ पर फिल कर रहे हैं ग्रे कलर। इन दोनों रोज की हाइट को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। इंसर्ट पर जाएंगे और यहाँ शेप्स पर जाएंगे और यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर लेंगे। यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर हम टाइप करेंगे annual sales report. टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ फॉन्ट चेंज करेंगे। ये फॉन्ट ले रहे हैं हम Arial black. Font size increase करेंगे, शेप फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे, शेप फिल पर जाएंगे, नो फिल करेंगे। यहाँ शेप आउटलाइन पर जाएंगे और नो आउटलाइन कर देंगे। शेप इफेक्ट्स पर जाएंगे, शेडो पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ये शेडो इफेक्ट दे देंगे। टेक्स्ट को सेंटर में रख देंगे इस तरह से।
अब यहाँ पर हम डेटा ऐड करेंगे। यहाँ पर डेटा एक एक ऐड करने के बजाय हम दूसरी शीट में से कॉपी करके पेस्ट कर लेंगे। ये डेटा यहाँ पर आ गया है। इन सभी सेल्स को सिलेक्ट करेंगे और टोटल के लिए एक रो एक्स्ट्रा सेलेक्ट करेंगे और बॉर्डर्स पर जाएंगे, यहाँ से ऑल बॉर्डर्स कर देंगे। अब इन सेल्स को सिलेक्ट करेंगे और अलाइनमेंट कर देंगे सेंटर। यहाँ नीचे सभी का टोटल कर देंगे। तो हम यहाँ पर टोटल करेंगे। टोटल के लिए ऑल्ट प्रेस करके इक्वल प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर सम फंक्शन लग जाएगा। एंटर करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल आ गया है। अब इस सेल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ड्रैग कर देंगे यहाँ पर, तो सभी का टोटल यहाँ पर आ जाएगा। अब सबसे पहले हम यहाँ पर अचीवमेंट percentage कैलकुलेट करेंगे, जिसे हम कैलकुलेट करेंगे टारगेट से, यानी किस टेरिटरी ने टारगेट कितने परसेंट अचीव किया है। तो इसके लिए हम यहाँ फर्स्ट सेल में आ जाएंगे, यहाँ पर इक्वल प्रेस करेंगे और ये अचीवमेंट वाली सेल को सिलेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस सेल का एड्रेस आ गया है D4। इसको हमें डिवाइड करना है टारगेट से, तो यहाँ डिवाइड का साइन लगाएंगे और ये टारगेट वाली सेल को सिलेक्ट कर देंगे और एंटर कर देंगे। इसको percentage में करने के लिए सेल को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट percentage प्रेस कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टारगेट का अचीवमेंट percentage आ गया है। यहाँ से इसको ड्रैग करके नीचे तक ले आएंगे तो अन्य सभी टेरिटरीज का भी अचीवमेंट percentage यहाँ पर आ जाएगा। ग्रोथ कैलकुलेट करेंगे ओवर लास्ट ईयर। यहाँ ये ग्रोथ वाली हेडिंग को थोड़ा सा हम चेंज करेंगे, इसको हम कर देंगे growth percentage over last year. Enter कर देंगे, कॉलम विड्थ को एडजस्ट कर देंगे, कॉलम विड्थ को थोड़ा सा कम करेंगे इस तरह से, और ये हेडिंग को हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ रैप टेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब ये रो की हाइट को हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो यहाँ पर हेडिंग कुछ इस तरह से आ जाएगी। तो ग्रोथ percentage कैलकुलेट करने के लिए हम इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, इक्वल प्रेस करेंगे और ये अचीवमेंट वाली सेल को सिलेक्ट करेंगे। सेल का एड्रेस यहाँ पर आ गया है। इसको डिवाइड करेंगे हम लास्ट ईयर सेल से। तो लास्ट ईयर की जो सेल है वो यहाँ पर है अचीवमेंट 2020 के नाम से। तो इस सेल को हम सिलेक्ट कर देंगे। इस सेल का एड्रेस भी यहाँ पर आ गया है। माइनस करेंगे और वन टाइप कर देंगे, एंटर करेंगे तो यहाँ पर ग्रोथ कैलकुलेट हो जाएगी। इसको percentage में करेंगे, सेल को सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट percentage प्रेस कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रोथ percentage कैलकुलेट हो गई है। अब यहाँ से इसको ड्रैग करके नीचे तक ले आएंगे तो सभी टेरिटरीज के लिए ग्रोथ परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर दो टेरिटरी हैं, कानपुर और गोरखपुर, जो माइनस में है ओवर लास्ट ईयर। जो टेरिटरी माइनस में है उनको हाईलाइट करने के लिए हम यहाँ पर इन सेल्स को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ कंडीशनल फॉर्मेटिंग पर जाएंगे, हाईलाइट सेल्स रूल्स पर जाएंगे और यहाँ लेस देन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम टाइप कर देंगे ज़ीरो, यानी जो भी वैल्यूज यहाँ इन सेल्स में ज़ीरो से कम है यानी माइनस में है वो हाईलाइट हो जाए। या तो आप इसी तरह से हाईलाइट कर सकते हैं या फिर यहाँ से आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। यहाँ कस्टम फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे, फिल पर क्लिक करेंगे, हम इसको करेंगे रेड पर, यहाँ फॉन्ट पर क्लिक करेंगे, बोल्ड करेंगे फॉन्ट, फॉन्ट कलर करेंगे व्हाइट और यहाँ से ओके कर देंगे और यहाँ से भी ओके कर देंगे। अब आप देख सकते हैं जो भी टेरिटरी माइनस में होगी वो रेड कलर से हाईलाइट हो जाएगी। किसी अन्य टेरिटरी का भी हम डेटा जैसे माइनस में कर देंगे तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगी। मान लीजिए ये जो टेरिटरी है बरेली, इस साल की सेल को हम लास्ट ईयर की सेल से कम कर देंगे। यहाँ पर यहाँ पर हम कर देंगे 19,000 और एंटर करेंगे तो आप देख सकते हैं ये टेरिटरी क्योंकि अब माइनस में आ गई है तो आप देख सकते हैं सेल ऑटोमेटिकली रेड कलर से हाईलाइट हो गई है क्योंकि हमने यहाँ पर कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई की है। अब यहाँ पर हम contribution कैलकुलेट करेंगे, यानी टोटल बिजनेस में किस टेरिटरी ने कितने परसेंट कंट्रीब्यूट किया है। तो इसके लिए हम इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, इक्वल प्रेस करेंगे और ये अचीवमेंट वाली सेल को सिलेक्ट करेंगे, डिवाइड करेंगे इसको टोटल बिजनेस से। टोटल बिजनेस है यहाँ पर, इसको हम सेलेक्ट कर देंगे और इसको F4 press करके फुल्ली फिक्स कर देंगे क्योंकि हमें फॉर्मूले को नीचे ड्रैग करना है और एंटर करेंगे। वापस से सेल को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट परसेंटेज प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका contribution percentage आ गया है 11%। अब यहाँ से हम इसको नीचे तक ले आएंगे ड्रैग करके तो सभी टेरिटरीज का contribution percentage यहाँ पर आ जाएगा। आप देख सकते हैं टोटल परसेंटेज यहाँ पर आना चाहिए 100। अब यहाँ पर इन सेल्स को सेलेक्ट कर लेंगे और इनको कंट्रोल बी प्रेस करके बोल्ड कर देंगे। यहाँ पर टाइप कर देंगे टोटल। यहाँ इस रो में भी हम कलर फिल कर देंगे, पूरे फॉर्मेट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ये थिक आउटसाइड बॉर्डर लगा देंगे। इन हेडिंग्स को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम ऑल बॉर्डर्स लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं annual sales report तैयार हो गई है। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें।